दोस्तों what the hell is this, नहीं बताओ ये क्या है। मैंने आपको 83 के Movie Review में कहा था कि जाइए आप अपने परिवार के साथ जरूर जाइए इस मूवी को देखने के लिए, आपको मजा आएगा। लेकिन नहीं, आप लोग नहीं गए और देखो अब अब ये 83 movie 100 करोड़ के क्लब में भी बड़ी मुश्किल से शामिल हो पा रही है। नहीं दोस्तों क्या बात होती है यार, मुझे बताओ जरा, इधर सलमान भाई चार हाथ का हिला देते हैं, आप उनकी मूवी को दो सौ ढाई सौ करोड़ पहुंचा देते हो। ये क्या बोल दिया मैंने, सॉरी सलमान भाई, इंटेंशनली नहीं बोला था, गलती से मुंह से निकल गया। भाई काट दीजिए जरा इस क्लिप को। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी एक और न्यू वीडियो में। कैसे हैं आप? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं 24 दिसंबर को 1983 के वर्ल्ड कप पे बनी मूवी 83 रिलीज हुई थी और दोस्तों आज इस मूवी को रिलीज हुए ऑलमोस्ट 10 दिन हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों विडंबना देखिए, अभी तक इस मूवी ने सिर्फ box office पर पैन इंडिया लेवल पर सिर्फ 100 करोड़ की ही अर्निंग करी है। अब दोस्तों आपको तो ये लग रहा होगा कि यार एक मूवी ने 100 करोड़ कमा लिए और क्या चाहिए, लेकिन दोस्तों आपको ये 100 करोड़ की अर्निंग बहुत ही ज्यादा लग रही होगी। लेकिन दोस्तों इस मूवी के मेकर्स ने इस मूवी से जिस तरह की अर्निंग को एक्सपेक्ट करा था, जिस तरह के रिटर्न को एक्सपेक्ट करा था, ये मूवी उस पर बिल्कुल भी खरी नहीं उतर पाई है। इवन पब्लिक तक नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था कि यार ये मूवी 200 करोड़ तो कमाएगी ही कमाएगी, लेकिन दोस्तों पता नहीं ऐसा क्या हो गया कि पब्लिक ने इस मूवी को इग्नोर कर दिया कि यार हमें नहीं देखनी इस मूवी को, आप अपनी मूवी अपने पास ही रखिए। अब दोस्तों ऐसा क्या हुआ, उन्हीं रीजंस के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि हो सकता है कि इन इन रीजंस की वजह से पब्लिक ने इस मूवी को इग्नोर मार दिया कि भाई साहब हमें नहीं देखनी मूवी। और दोस्तों जो भी रीजन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा उनमें से कुछ रीजंस को मैंने मीडिया पोर्टल से उठाया है और कुछ मेरे खुद के ओपिनियंस हैं। इसलिए दोस्तों इस वीडियो में मैं ऐसी कोई भी बात नहीं करूंगा जिससे किसी को बुरा लग जाए, और लग भी जाए तो भाई साहब पहले से ही माफी चाहता हूं। तो दोस्तों चलिए आइए हम एनालिसिस करते हैं उन रीजंस के बेसिस पे जिससे हमें यह लग सकता है कि यार हो सकता है कि यही कारण बने हो इस मूवी के लेस अर्निंग के। तो दोस्तों चलिए बिना किसी और फालतू ज्ञान के आइए हम उन रीजंस के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों बात करें अपने पहले पॉइंट की, तो दोस्तों ये जो पॉइंट है ये मेरा ओपिनियन नहीं है, ये पॉइंट मैंने मीडिया पोर्टल से उठाया है, क्योंकि दोस्तों मीडिया पोर्टल्स में बहुत ही ज्यादा चर्चा थी इस पॉइंट की कि हो सकता है कि इस पॉइंट की वजह से ये 83 movie ना चली हो। और दोस्तों वो पॉइंट है दीपिका पादुकोण और कबीर खान, क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं छपाक मूवी के टाइम पे दीपिका मैडम चली गई थी जेएनयू, जिसकी वजह से लोगों में भर गया था गुस्सा और लोगों ने यह कह दिया था कि यार अब से हम दीपिका पादुकोण की कोई भी मूवी बिल्कुल भी नहीं देखेंगे। लेकिन वहीं हम बात करें कबीर खान की, तो दोस्तों कबीर खान के कुछ रीसेंट स्टेटमेंट्स में कबीर खान ने मुगल शासकों से रिलेटेड कुछ बात कही थी, जिसकी वजह से लोगों ने भी यह कह दिया था कि यार हम कबीर खान के द्वारा डायरेक्टेड मूवी बिल्कुल भी नहीं देखेंगे। और दोस्तों हो सकता है कि इस पॉइंट की वजह से ये 83 movie ना चली हो। बाकी भाई साहब मैं तो नहीं जानता कि इस पॉइंट की वजह से चली है या नहीं चली है, लेकिन मीडिया पोर्टल्स में इस पॉइंट की बहुत ही ज्यादा चर्चा थी कि हो सकता है कि यही कारण हो इस मूवी के लेस अर्निंग का। लेकिन दोस्तों वही अगर हम बढ़ते अपने दूसरे पॉइंट की ओर, तो दोस्तों दूसरा पॉइंट मेरा ओपिनियन भी है और मीडिया पोर्टल्स पे भी इस पॉइंट की बहुत ही ज्यादा चर्चा थी। और दोस्तों वो पॉइंट है 83 के कंपटीशन में लगी दो मास एंटरटेनर मूवीज, पहला तो स्पाइडरमैन नो वे होम और दोस्तों दूसरी मूवी है पुष्पा। क्योंकि दोस्तों पुष्पा साउथ की पहली ऐसी मूवी है जो नॉर्थ की ऑडियंस को बहुत ही ज्यादा अट्रैक्ट कर रही है। लोग 83 के शोज को स्किप करके पुष्पा मूवी देखने जा रहे हैं। और दोस्तों अगर हम पुष्पा के पॉइंट को हटा भी दे तो भाई साहब स्पाइडरमैन की जो इंडिया में दीवानगी है उसको कोई भी नजरअंदाज नहीं कर सकता। और वैसे भी दोस्तों क्यों लोग स्पाइडरमैन और पुष्पा जैसी मूवीज को स्किप करके ऐसी मूवी को देखने जाएंगे जिसकी स्टोरी लोगों को ऑलरेडी पता है। तो दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग इस पॉइंट की वजह से भी हो सकता है ये 83 movie box office पर मार खा गई। और दोस्तों जो तीसरा रीजन मैं आपको बताने जा रहा हूं जिसकी वजह से इस मूवी ने मार खाई है वो सबके सामने क्लियर ही है कि भाई साहब देश में बढ़ता ओमिक्रॉन का कहर। क्योंकि दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं ये मूवी रिलीज हुई थी 24 दिसंबर को और कुछ 28-29 दिसंबर के आसपास दिल्ली में सिनेमा हॉल्स को बंद कर दिया गया। और दोस्तों ये बात तो बच्चा बच्चा जानता है, बच्चा जानता है कि नहीं जानता ये मैं नहीं जानता, लेकिन बड़े तो सारे ही जानते हैं कि किसी भी नॉर्थ इंडियन मूवी के लिए महाराष्ट्र के बाद दिल्ली सबसे बड़ी ऐसी मार्केट है जिसमें कोई भी मूवी सबसे ज्यादा अर्निंग करती है। और दोस्तों दिल्ली में सिनेमा हॉल्स तो पहले ही बंद कर दिए गए, तो 4 दिन में ये मूवी दिल्ली में क्या अर्निंग करती। तो भाई साहब मुझे ऐसा लगता है कि इस पॉइंट की वजह से भी हो सकता है कि इस मूवी ने box office पर बहुत ही लो कलेक्शन किया। पर दोस्तों जो हमारा चौथा पॉइंट है वो हमारे तीसरे पॉइंट से रिलेट भी करता है। और दोस्तों चौथा पॉइंट है हमारा लोगों का माइंडसेट। क्योंकि दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है लोगों ने यही थिंकिंग बनाई हुई थी कि हम इस मूवी को न्यू ईयर के वीकेंड पे देखेंगे। क्योंकि दोस्तों इस मूवी ने जो स्टार्टिंग के डेज में अर्निंग करी थी 24, 25, 26, 27, और उसके बाद जब दिल्ली की इतनी बड़ी मार्केट बंद भी हो गई, भाई साहब इस मूवी की अर्निंग में सिर्फ थोड़ा बहुत ही अंतर आया, ज्यादा अंतर नहीं आया। तो और दोस्तों इससे साफ साफ पता चलता है कि ज्यादातर लोगों ने यही थिंकिंग बनाई थी कि यार हम इस मूवी को न्यू ईयर के वीकेंड्स पे ही देखेंगे, और अगर दिल्ली के मार्केट्स खुले रहते हैं तो भाई साहब ये मूवी पर डे के हिसाब से 15 से 18 करोड़ के दिन की अर्निंग कर लेती। लेकिन दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं दिल्ली के बाद बहुत से राज्यों में सिनेमास को क्लोज कर दिया गया, जिसकी वजह से ये मूवी की अर्निंग बहुत ही ज्यादा कम हो गई। और दोस्तों इन सारे रीजंस के बाद भी एक रीजन जिसकी वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मूवी मार खा गई, और दोस्तों वो है इस मूवी का बहुत ही बड़ा, बहुत ही ज्यादा नरेटिव ट्रेलर। क्योंकि दोस्तों इस मूवी के ट्रेलर में पूरी की पूरी स्टोरी ही बता दी गई थी कि भाई साहब ये ये हुआ था, वो वो हुआ था, ऐसे हुआ था, वैसे हुआ था। फिर भाई साहब इस मूवी में कुछ नया दिखाने को बचा ही नहीं, तो भाई साहब ये मूवी कहां से अर्निंग करती। और दोस्तों इस मूवी ने अभी तक जितने भी 100 करोड़ कमाए हैं ना, वो सिर्फ और सिर्फ कमाए हैं ranveer singh की वजह से। लोग ranveer singh का टैलेंट ही थिएटर में देखने जा रहे हैं, बाकी इस मूवी में कुछ भी नया बचा ही नहीं है देखने लायक। और दोस्तों इसमें कोई ट्रेलर एडिटर की गलती नहीं है कि भाई साहब ट्रेलर एडिटर ने ऐसा ट्रेलर काट के दिखा दिया, उसकी भी कोई गलती नहीं है। ये स्टोरी ही ऐसी है जिसके बारे में लोग ऑलरेडी जानते हैं, तो भाई साहब लोग नया देखने जाएंगे भी क्या। और दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि इस कारण की वजह से भी हो सकता है कि लोगों ने इस मूवी को इग्नोर मार दिया हो। तो दोस्तों ओवरऑल मेरे अकॉर्डिंग इस मूवी को अच्छा परफॉर्म करना चाहिए था, लेकिन दोस्तों क्या करें जब रास्ते में Omicron, Pushpa, Spiderman No Way Home जैसे भयंकर भयंकर ऑब्स्टेकल्स पड़े हों तो पब्लिक तो ऑटोमेटिकली पीछे हटी जाएगी। वो तो साफ साफ कहेगी कि यार हमें इस मूवी को नहीं देखना, हम तो इस मूवी को देखने जाएंगे। इवन 83 movie पर दिल्ली सरकार ने टैक्स भी हटा दिया था, तब भी लोगों ने इस मूवी को नहीं देखा। क्या इज्जत रखी है लोगों ने इस मूवी की। हाँ तो दोस्तों ये था मेरा छोटा सा ज्ञान पेलो वीडियो एंड I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको ऑल पे रखें, क्योंकि जैसे मैं कोई बढ़िया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सीधा आप ही के पास तो जाए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, बाय।